नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे यूट्यूब के चैनल में आपका एक बार से फिर बहुत बहुत स्वागत है। तो आइए आज हम एक आपको नए वीडियो की ओर ले चलते हैं। दोस्तों, स्टॉक मार्केट में वर्क करने से पहले आपको मैं कुछ सामान्य सामान्य बातें बताना चाहता हूँ कि दोस्तों, स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग करने या निवेश करने से पहले आपको बहुत बहुत छोटे-छोटे एक जो स्टॉक मार्केट की सच्चाइयाँ हैं उनके बारे में आपको पता होना चाहिए। कि स्टॉक मार्केट जितना ही इजी है उतना ही कहीं इससे ज़्यादा कठिन है। इसको इसमें वर्क करने से पहले आपको काफ़ी चीज़ों को सीखना ज़रूरी होता है। तो दोस्तों, मैं आपको आज इस वीडियो से कुछ ऐसी ऐसी बातें बताऊंगा जो कि आपको ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट करने में आपको काफ़ी सहायता मिलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको ले चल रहा हूं प्ले स्टोर में, जहां पे आप जाके I F L market का आप मोबाइल एप्लीकेशन, आप ट्रेडिंग ऐप इसका ही ओपन कर सकते हैं। यहाँ से इंस्टॉल करने के बाद आप ये ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे आपको ये मिल जाएगा। तो जैसा कि मैंने आपको अपने पिछले वीडियो में बताया था दोस्तों कि आपको अपना डीमैट लेने के बाद आपका इस तरीके से आप अपनी आईडी, पासवर्ड और आप अपना डेट ऑफ बर्थ या पैन नंबर डाल के यहाँ से आप लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ से फ्रेंड्स आप लॉगिन करने के बाद आप देख रहे होंगे कि स्टॉक का डैशबोर्ड खुल चुका है। तो फ्रेंड्स ये जो I F L का मोबाइल एप्लीकेशन है आपको ट्रेडिंग करने में काफ़ी इजी साबित होने वाला है। इसलिए दोस्तों आप कभी भी ट्रेडिंग का अगर यूज़ करना है तो आप इसी I F L का डीमैट यूज़ करें, इससे आपको क्विक ट्रेड करने में सहायता मिलेगी और इसमें आप काफ़ी अच्छा टेक्निकल सपोर्ट भी आपको देखने को मिल जाता है। इसमें आपको लाइव चार्ट, लाइव डेटा और कुछ एक्सपर्ट के सपोर्ट भी आपको इस एप्लीकेशन में मिल जाते हैं। तो फ्रेंड्स यह वीडियो मैं आपको इसलिए मैं ये मोबाइल में ही बना रहा हूँ क्योंकि फ्रेंड्स बहुत सारे लोगों के पास लैपटॉप नहीं होंगे, कंप्यूटर नहीं होंगे। तो फ्रेंड्स उसमें क्या है कि आपको लैपटॉप की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको कंप्यूटर की अभी कोई ज़रूरत नहीं है। एक एंड्रॉयड फ़ोन तो सभी के हाथ में होता है फ्रेंड्स। तो आप, मैंने आपको बताया कि मैं ये जो आ, सारा वीडियो बना रहा हूँ, ये जो मैं सारी क्लासेस बेसिक तरीके से बनाना शुरू किया हूँ, ये सिर्फ beginners के लिए है जो स्टॉक मार्केट में अपना काम शुरू करना चाहते हैं और उनके पास बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट नहीं है। तो वो एक छोटे से अमाउंट से आप अपना ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट का काम चालू कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसलिए मैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताऊंगा कि आप इसको हर एक वीडियो में मैं आपको जो बता रहा हूं उसको आप बहुत अच्छे तरीके से सीखिए ताकि आपको ट्रेडिंग करने अच्छे से आने लगे। आपको फिर मैं उसके बाद जब आप ट्रेडिंग से कुछ पैसे कमा लेंगे तो उसके बाद मैं आपको इन्वेस्टमेंट की ओर ले चलूँगा, इन्वेस्टमेंट भी कराना सिखाऊंगा आपको। छोटे-छोटे इन्वेस्टमेंट से लेके बड़े इन्वेस्टमेंट तक की सारी जानकारी आपको देता रहूँगा। तो सबसे पहले दोस्तों आपको मैं बताऊंगा कि आप फ्रेंड्स यहाँ पे आप बहुत अच्छे तरीके से ट्रेडिंग करना सीख सकते हैं। तो फ्रेंड्स आइए सबसे पहले आपको मैं बताऊंगा कि आपको यहाँ पे स्टॉक कैसे पिक करना है, एक अच्छा स्टॉक कैसे पिक करते हैं और आपको ट्रेडिंग कौन-कौन से स्टॉक में ही करनी चाहिए। तो सबसे पहले दोस्तों आपको निफ्टी फिफ्टी के जो 50 मल्टीनेशनल कंपनियां हैं इन्हीं स्टॉक्स में से ही आपको ट्रेडिंग करना चाहिए, क्योंकि इनका मूवमेंट क्या होता है कि इनका मूवमेंट आपको पता चलता है कि इनका मूवमेंट कैसा होगा। और आपको चूँकि ये मल्टीनेशनल कंपनी है, निफ्टी की टॉप 50 कंपनियां हैं, तो इसलिए यहाँ पे आपको सारी चीज़ें क्लियर एकदम देखने को मिल जाती हैं। इनमें बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल यह स्टॉक नहीं होते हैं। तो ये देखिए, जैसा कि मैंने फ्रेंड्स ये आपको दिखाया, अदानी पोर्ट्स का ये एक शेयर है जो सात सौ दस रुपये पचपन पैसे इसका अभी प्राइस है, ठीक है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो आपको नीचे दिख रहा है ये चार्ट है। यहाँ पे मैंने वन डे का लगाया था, थ्री मंथ्स का ये चार्ट लगाया। ये देखिए आपको कितना अच्छा चार्ट दिख रहा है। यहाँ से आप कैंडल स्टिक कर सकते हैं, कैंडल स्टिक आपको दिखने लगेगी। फ्रेंड्स यहाँ पे जाने के बाद आप जाएंगे एफ एन क्यू लिखा हुआ है, ये आपका ऑप्शन का कॉल एंड पुट दिख रहा है। मार्केट डेप्थ में जाएंगे, आपको यहाँ पे दिख जाएगा फ्रेंड्स कि ये जो लिखा है total bid quantity and total ask quantity, ये इधर बायर होते हैं, टोटल बिड क्वांटिटी में बायर्स होते हैं, टोटल आस्क क्वांटिटी में सेलर्स होते हैं। स्टॉक व्यू में आपको कंपनी का रिकमेंडेड होता है कि आपका इतना परसेंट रिटर्न मिलेगा, इतना टारगेट होना चाहिए। बायर्स देख सकते हैं, सेलर्स देख सकते हैं, होल्डिंग्स भी देख सकते हैं। यहाँ से आपको और भी ट्रेडिंग के लिए इतनी सारी चीज़ों की आवश्यकता नहीं होती है। इसलिए फ्रेंड्स, आपको मैं उतनी ही चीज़ें बताऊंगा जितना कि आपको सिर्फ जानना है और आपको ट्रेडिंग करने में आपको काफ़ी ज़्यादा इससे हेल्प मिल सके। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको मैंने एक बेसिक सी जानकारी दिया, उसको आप कैच करिए। फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको क्या करना है कि ट्रेडिंग करना है, वो भी आपको निफ्टी फिफ्टी की टॉप फिफ्टी कंपनियों में ही ट्रेडिंग का काम वर्क करना है। और अब अगर आपका कोई पसंदीदा स्टॉक है, जिन कंपनियों के बारे में आप सबसे अच्छे तरीके से जानते हैं, आपको ऐसा लगता है कि ये कंपनी बहुत अच्छे तरीके से आपको क्या कर सकती है, रिटर्न दे सकती है, ट्रेडिंग करने से आपको वहाँ पे ज़्यादा मुनाफा हो सकता है, तो आप वहाँ पे आप जाके यहाँ आप जाएंगे, सर्च करेंगे, सर्च करेंगे, यहाँ पे आप अपना स्टॉक को पिक कर लेंगे। जैसे मैंने रिलायंस इंडस्ट्रीज़ को, मैंने ये मेरा पसंदीदा स्टॉक है तो मैंने यहाँ पे रिलायंस इंडस्ट्रीज़ जैसे ही डाला, ये रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का आ गया। तो यहाँ पे आप वॉच लिस्ट कर सकते हैं, वॉच लिस्ट में जाके फर्स्ट सेकंड थर्ड किसी भी आप वॉच लिस्ट में रख सकते हैं। तो यहाँ से आप रिसर्च भी देख सकते हैं कि इस स्टॉक के बारे में क्या रिसर्च है, और इस तरीके से आप देख सकते हैं। तो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ में आप यहाँ पे जाके डायरेक्ट बाय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आपको मैंने इस वीडियो में दो ज़रूरी चीज़ें बताया कि सबसे पहले आपको निफ्टी फिफ्टी के टॉप पचास कंपनियों में ही ट्रेडिंग करनी चाहिए। इससे आपके जो रिस्क रेशियो होता है उसको आप अच्छे से मेंटेन कर सकते हैं। आपको ज़्यादा रिस्क में जाने की अभी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी आप beginners हैं, अभी आप स्टॉक मार्केट में वर्क करना सीख रहे हैं। इसलिए दूसरी बात सबसे जो महत्वपूर्ण मैंने आपको बताया कि आपका पसंदीदा स्टॉक या पसंदीदा कंपनी जिसको आप सबसे अधिक जानते हैं, उस स्टॉक के बारे में भी आप यहाँ से सर्च करके उस स्टॉक को भी आप पिक कर सकते हैं, वहाँ भी आप बाय एंड सेल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप इस मोबाइल एप्लीकेशन का यूज़ करके और आप यहाँ से स्टॉक मार्केट को आप इजीली पिक कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको अब बताने जा रहा हूँ नेक्स्ट कि बाय कैसे करते हैं। तो जैसे कि फ्रेंड्स ये देखिए आप लोग, अगर आपके पास कम पैसे हैं तो आप इंट्राडे सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे लिमिट हो गई, लिमिट मैंने इंट्रा में जैसे इंट्राडे मैंने क्वांटिटी डाल दिया 500, ठीक है। ये लिमिट मार्केट लिमिट में ही आपको मिलेगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिमिट में आप कुछ भी डाल दीजिए, सात सौ दस रुपये में मान लीजिए आपको लेना है तो आप यहाँ पे प्लेस ऑर्डर कर दीजिए। जैसे आप प्लेस ऑर्डर करेंगे, exchange is close, can not place your order. अगर एक्सचेंज यहाँ पे ओपन होता तो आपका ये ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाता। मार्केट में आप मार्केट में आप जैसे ही करते हैं तो मार्केट में आपको यहाँ पे आप प्राइस अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अदानी पोर्ट सात सौ दस रुपये पचपन पैसे में है, क्वांटिटी आपने पाँच सौ डाल दिया, सेम प्राइस में आप इसको बाय करेंगे जो करंट में मार्केट का प्राइस चल रहा होगा लाइव, यहाँ से आपका स्टॉक बाय हो जाएगा। आपको डिलीवरी में क्या करना है, अगर आपके पास बड़ा अमाउंट है तो आप क्या करेंगे कि यहाँ पे आप मार्केट की मार्जिन नहीं लेंगे, मार्केट का लेवरेज का उपयोग नहीं करेंगे। आप डिलीवरी में डायरेक्ट आप 500 क्वांटिटी के लिए आपके पास कैपिटल है तो 500 आप यहाँ पे खरीद के और आप यहाँ पे बाय एंड सेल कर सकते हैं और अपना प्रॉफिट कमा सकते हैं। इस तरीके से मैंने आपको बताया। एक्सचेंज क्लोज, फिर से वही मैसेज आ रहा है। इस तरीके से दोस्तों आप अपना बाय एंड सेल का ये इसको आप इस तरीके से सीख सकते हैं। फिर मैं आपको एडवांस में ले चलूँगा। एडवांस में आपको जो मैं सिखाऊंगा वो आपको नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसका आपको एडवांस ट्रेडिंग ऐप का कैसे यूज कर सकते हैं और आप एडवांस तरीके से इसमें एसएल और टारगेट कैसे लगा सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, फर्दर फॉरवर्ड करिए।